नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel DK knowledge show पे आपका स्वागत है। तो दोस्तों, चीन और रूस दुनिया की दो महाशक्ति अब मिलकर एक साथ युद्ध की तैयारी के लिए साथ आ गए हैं और पूरी दुनिया की टेंशन बढ़ गई है। हालांकि रूस और चीन काफ़ी करीबी दोस्त रहे हैं, लेकिन अब से कुछ साल पहले तक चीन और अमेरिका एक रणनीतिक और व्यापारिक मित्र थे, लेकिन पिछले दो तीन सालों से अमेरिका और चीन एक कट्टर दुश्मन बन गए हैं और खासकर कोरोना के बाद ये दुश्मनी और बढ़ गई है। और रूस और अमेरिका की दुश्मनी तो दशकों पुरानी है, लेकिन अब यही दुश्मनी अमेरिका को भारी पड़ रही है। दुनिया की दो महाशक्तियों के एक साथ युद्ध लड़ने की घोषणा के बाद अमेरिका सहित नाटो के माथे पर बल ला दिया है। दोस्तों, इस समय विंटर ओलंपिक 2022 का चीन में आयोजन चल रहा है और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन इस समय चीन के खास बुलावे पर चीन पहुंचे हुए हैं और रूस के राष्ट्रपति पुतिन और चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग का बाईलेटरल मीटिंग हुआ और मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीन और रूस के बीच एक सहमति बन गई है और उसमें रूस और चीन ने यूक्रेन और ताइवान के मुद्दे पर सैन्य मदद देने का खुला ऐलान कर दिया है। अगर रूस यूक्रेन पर हमला करेगा तो चीन उसके साथ युद्ध में उसका सहयोग करेगा और ताइवान के मुद्दे पर रूस की सेना चीन का साथ देगी। दोस्तों, जब से रूस और चीन ने इस तरह का खुला ऐलान किया है, तब से नाटो और अमेरिका सहित 40 देश दहशत में आ गए हैं। दोस्तों, यूक्रेन बॉर्डर पर रूस भारी भरकम सेना के साथ खूंखार हथियार तैनात कर दिया है और कभी भी यूक्रेन पर हमला कर सकता है। तो वहीं चाइना भी ताइवान को रोज परेशान करता है और अपने लड़ाकू विमान ताइवान की सीमा में घुसा देता है। दोस्तों, चीन और रूस की इस घोषणा का भारत के ऊपर भी प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि चीन का ताइवान के बाद भारत से ही सबसे बड़ा विवाद है और अगर चीन भारत में युद्ध की स्थिति बनती है तो रूस का निर्णय महत्वपूर्ण होगा कि रूस किसके साथ जाएगा। हालांकि यूक्रेन और रूस के बीच की टेंशन को शांत करने के लिए फ्रांस और जर्मनी आगे आए हैं और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन और जर्मन चांसलर यूक्रेन और रूस का दौरा करके शांति का प्रयास कर रहे हैं। हालांकि रूस की तैयारी जैसी है, उससे तो बेहद कम उम्मीद है कि रूस और यूक्रेन के युद्ध को टाला जा सके। दोस्तों, रूसी डिफेंस की मौजूदा तैयारी भी यही इशारा कर रही है कि रूस और यूक्रेन का बॉर्डर जल्द ही वार जोन में तब्दील हो सकता है। जानिए कैसे? तो रूस यूक्रेन बॉर्डर के पास परमाणु मिसाइलों को तैनात कर दिया है। साथ ही रूसी डिफेंस ने एफ ए बी फाइव हंड्रेड और एम सिक्सटी टू बम को एक्टिवेट कर दिया है और सबसे अहम, रूस ने बेलारूस में भी न्यूक्लियर मिसाइलों की खेप भेज दी है और उसके साथ ही रूस ने बेलारूस में तीस हजार कॉम्बैट ट्रूप्स को भी तैनात कर दिया है और रूस और चीन का खुला साथ पूरी दुनिया में टेंशन का कारण बन गया है। अब आगे देखते हैं इस पर अमेरिका का क्या पलटवार होता है और भारत की क्या रणनीति होती है। इस खबर पर आपकी क्या राय है, comment करें। साथ ही लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।